नमस्कार दोस्तों आप सबी को हमारे चानल पर फिर से स्वागत है चलिए देखते हैं कुछ नए वाक्य, कुछ नए शब्द और उसके अनुवाद हम कनड़ा में कैसे करते हैं और उसका प्रयोग हम किस विबिन तरह से करते हैं ये भी जानेंगे तो चलिए देखते हैं लेसन टू माप को बताना और पैसे की गिंती तो यहाँ देखे हम जानते हैं कि हम पाव किलो, आदा किलो, जो के 200 ग्राम, 500 ग्राम, 750 ग्राम या फिर 1000 ग्राम को हम पावना किलो या फिर 1 किलो ऐसे हम बताते हैं तो दिखें पाउ किलो आधा किलो पाउना किलो एक किलो तो पाउ किलो का कनड़ा में अन्वाद होगा कालू किलो आधा किलो का कनड़ा में अन्वाद होगा अर्धा किलो पर हम जिस या जब समय के हिसाब से बोलते हैं या फिर पैसे के हिसाब से बोलते हैं तब वो वरे होग अर्दा नहीं होगा यह हम जानेंगे आगे और मुकालू जैसे के हम पौना किलो बोलते हैं जैसे 750 ग्राम उसको हम मुकालू किलो बोलते हैं ठीक है तो यहां पर देखे, मुझे 250 ग्राम या फिर 500 ग्राम या फिर 750 ग्राम चावल दे, तो इसे हम हिंदी में किसे बोलते हैं, मुझे पाव किलो चावल या फिर आधा किलो चावल या फिर पावना किलो चावल दे, तो इसका कनड़ाव में कैसे अनुवाद होगा, मुझे ननग पाव किलो, कालू किलो या फिर कालू केजी या फिर मुझे आधा किलो या फिर आधा केजी ननगे अर्दा केजी वरे केजी का प्रयोग नहीं होगा चावल अकी कोडी या फिर मुझे पावना किलो चावल दे ननगे मुकालू केजी अकी कोडी ऐसे हम बोल सकते हैं ठीक है अब ऐसे भी बोल सकते हो मुझे एक किलो प्यास दे ननगे वंदु किलो नीरुल्ली कोडी जैसे कि हम ने बोला मुझे आदा केजी चावल दीजिये या फिर ननगे मुकालू केजिया की कोडी मुझे पाउना किलो चावल दें ठीक है तो यहाँ पे देखे मुझे पाउ लिटर तेल दें पाउ का अनुवाद हमने किया है कालू लिटर लिटर रहेगा मुझे होगा ननगे तेल होगा यन्ने दें का अनुवाद होगा कोडी ठीक है तो मुझे 10 लिटर दूद दे ननके 80 लिटर हाल कोड़ी या फिर मुझे 10 लिटर तेल दे ननके 80 लिटर हाल कोड़ी 10 लेटरो मुक्कालु लेटर यनन ने कोड़ी 10 लेटरो पॉना कानवाध होगा मुक्कालु लेटर यनने कोड़ी तो अगर आप विब्णी तरिखे से बोलना चाहते हो के जैसे मुझे 1 लिटर मिन्रेल वाटर दे ननके 1 लिटर मिन्रेल वाटर कोड़ी मुझे 2 लिटर का मिन्रेल वाटर का बॉतल दे ननके 8 लिटर मिन्रेल वाटर बॉतल कोड़ी मुझे 10 लिटर डीजल दे ननके 7 लिटर डीजल कोड़ी मुझे 20 लीटर पेट्रोल दें ननकी 20 लीटर पेट्रोल कोडी मुझे 10 लीटर पेट्रोल कैन में डाल के दें ननकी 70 लीटर पेट्रोल कैन इनली हाकी कोडी ऐसे आप बोल सकते हो तो मुझे धाई लिटर दूद दो धाई कानवाद होगा एरडो वरे जैसे कि हमने बोला यहाँ पर एरडो अर्दा नहीं बोलेंगे हम जब भी हम माप को बोलते हैं या फिर जब पैसे की गिंती को बोलते हैं तब जब आधा जुट जाता है किसी संक्या से तब हम वरे बोलते हैं जैसे के हमने समय पे देखा के अब समय धाई गंटे है ठीक है तो हम बोलेंगे इका समय यरडो वरे यानिके हम नहीं बोलेंगे यरडो अर्धा ठीक है अब मुझे देड किलो चावल दे नने वंदु वरे केजी अक्की कोडी मुझे ढ़ाई kilo शक्कर दे नगे अरडू वरे kilo शक्करे कोडी ऐसे हम ब tastingगे तो यहाँ पे देखे मुझे देढ किलो चावल दे नगे वंदू वरे केजी अक्की कोडी आप ऐसे भी बोल सकते हो मुझे शाड़े तीन किलो शक्कर दे नगे मुरू तो यहां पर देखे पाउडर कोडी या फिर चा सप्पो कोडी ऐसे हम बोल सकते हैं तो दिखे मुझे साड़े पांच लीटर दूद दें तो इसका अनुवाद क्या होगा ननगे अईदू वरे लीटर हालो कोडी मुझे साड़े तीन किलो क्राम चावल दें ननगे मूरू वरे केजी अक्की कोड मुझे साड़े पांच वरे केजी अक्की कोडी मुझे पौने चार लेटर तेल दें ननगे मूरू मुकालो केजी यणने कोडी ऐसे हम बोल सकते हैं तो हम अब देखेंगे पैसे की गिन्ती ये हो गए 10 पैसे हत्तु पैसे 10 को हम हत्तु बोलते हैं या फिर आप 10 पैसे भी बोल सकते हो ये हो गए 25 पैसे हम बोलते हैं 25 पैसे ये हो गए 50 पैसे हम बोलेंगे 50 पैसे 1 रुपया वंदु रुपाई, दो रुपे, एरडु रुपाई गळु या फिर एरडु रुपाई, पांच रुपे, अईदु रुपाई गळु, या फिर आप अंग्रेजी शब्द खाबी प्रयोग कर सकते हो, आप फाइब रुपीज बोल सकते हो, दस रुपे, हत्तु रुपाई या फिर हत्तु रुपाई गळु, गळु शब्द का प्रयोग हम नहीं करेंगे, हत्तु रुपाई भी बोल सकते हो, हत्तु रुपाई गळु भी बोल सकते हो, बीस रुपे, इप्पत्त रुपाई, पचास रुपे, अईवत्त रुपाई, स नूरू जैसे कि अगर 300 रुपए है तो हम मूरू नूरू रुपए भी बोल सकते हैं पर हम ज्यादा तर मुनूरू रुपए बोलते हैं अगर 400 रुपए है तो उसका actual अन्वाद होगा नालकु नूरू रुपए पर हम नानूरू रुपए भी बोलते हैं तो उसको थोड़ा जैसे कि 600 रुपिया ऐदु नूरु है 500 रुपिया आरु नूरु ठीक है 600 रुपिया योळु नूरु 700 रुपिया एंटु नूरु 800 रुपिया उम्बै नूरु 900 रुपिया वंदु साविरा 1000 ऐसे हम बोलते हैं अगर 1100 रुपिया है तो हम बोलेंगे हनुंद नूरु 1200 रुपिया है तो हम बोलेंगे हनेड नूरु अगर 1300 रुपिया है तो हम बोलेंगे हदिमूरु नूरु अगर 1400 रुपिया है तो हम बोलेंगे हदनालक नूरु पर इसे बुलने के लिए आपको कनडा संक्याओं को या अट्रासो रुपिया, हत्तुम्बत्य नूरु, ठीक है, 1900, एरड़ साविरा, 2000, ऐसे हम बोल सकते हैं, 500 रुपिये, 2000 रुपिये, तो 500 रुपिये का अनुवाद होगा, 500 रुपाई गलु, जैसे कि हम देखा, पर हम बोलेंगे, 500 रुपाई गलु, एफिर 500 रुपाई गलु, या फिर एरड़ साविरा रुपाई, तो यह हो गया, एक रुपिया, और पचास पेसे, देड रुपिया, तो इसको हम कनडा में बोलेंगे, वंदु वरे रुपाई, ठीक है, तो यह हो गया, 2000 और पांसो, तो टोटल हो गया, धाई हजार रुपै, हम बोलेंगे, एरड़ वरे साविरा रुपाय गळो तो यहाँ पर हम देख रहे हैं 500 के 4 नोट या फिर 4 नोट 500 के 500 रुपाय गळा 4 नोट या फिर 4 नोट अईनूर रुपाय गळा 2 ऐसे भी हम बोल सकते हैं तो यहाँ पर हमने देख रहे हैं 10 रुपय के 2 नोट या फिर 210 रुपय के तो हम बोलेंगे 70 रुपया यरड़ नोट गलू या फिर 70 रुपय अद्दू तो देखें कृपया मुझे 2 रुपय चुट्टा दें क्रुपया मुझे 2 रुपय चुट्टा दें दयमाडी ननगे 2 रुपय चिल्लरे कोडी क्या आपके पास 500 रुपय हैं? क्या आपके पास 500 रुपय हैं 2027,ưởngünden, इसकी कीमत क्या है? इसकी कीमत क्या है इज़के YES2 इसकी कीमत क्या है इज़के YES2 तुमने कितना खर्च किया? निवू YES खर्च माडि दीरी नीवु येस्टु खर्च माडिद देरी मैं उसका दस रुपे का करजदार हूँ या फिर मैं उसका दस हजार रुपे का करजदार हूँ मैं नानु उसका अमनिगे दस हजार रुपे का करजदार हूँ 70 रुपय कोडबेकू या फिर 70 रुपय नानु YouTube सालमाडि देने या फिर नानुecण 17 रुपय या सालगारा नानुआ अवनिगे 77 रुपय या सालुगारा ऐसे भिया बोल सकते हो कर्जदार है साला कर्जदार है सालुदारा ठीक है कृपया कीमत कम करे दयमाडी क्रिपया दयमाडी या फिर दयविट्टु कीमत कम करे दयविट्टु क्रिपया कीमत कीमत है भाव ठीक है स्वल्पा स्वल्पा रेट कम्यमाडी रेट कम्यमाडी दयविट्टु स्वल्पा रेट कम्यमाडी ऐसे आप बोल सकते हो धन्यवाद झाल ऀुरी शर्ट आहर जो झाल झाल झाल